जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल STUDENT POINT VD में। तो आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं chemistry का non-medical वालों का पेपर पार्ट वन 2023 का पेपर, जिसमें हम शुरू के 15 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों जल्द ही आपके लिए हम Physics की सीरीज़ भी लेके आ रहे हैं, 25 डेज क्रैश कोर्स Physics की सीरीज़ भी, तो जल्दी आपके लिए वो भी हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। तो दोस्तों आज देखते हैं हम आज की वीडियो। तो सबसे पहले हम आज करने वाले हैं पहला क्वेश्चन, थर्टी वन क्वेश्चन, जिसमें क्वेश्चन है a gas that can not be collected over water. इनमें से कौन सी गैस है जो वाटर पे कलेक्ट नहीं होती? दोस्तों यहाँ ध्यान से देखना, यहाँ क्या लिखा है, कैन नॉट भी लिखा है। तो इनमें से कौन सी गैस है जो वाटर पर कलेक्ट नहीं हो सकती दोस्तों? तो ये क्वेश्चन मैंने अपनी वीडियोस में करवा रखा है। तो कौन सी गैस है दोस्तों, जिन्होंने वीडियोस दे रखी है वो जल्दी से बताएंगे कौन सी गैस है दोस्तों। ऑप्शन नंबर सी, कौन सी गैस है जिसको हम वाटर पर कलेक्ट नहीं कर सकते? एस ओ टू गैस को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, on heating the volume of ozone will be. तो हीटिंग करने पर वॉल्यूम ऑफ ओजोन क्या होता है दोस्तों? तो ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को, इसका आंसर है हमारे पास इंक्रीज। वॉल्यूम क्या करती है दोस्तों? इंक्रीज करती है। कैसे इंक्रीज करती है? जब हम हीट करते हैं ओजोन को, ओजोन का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों? ओ थ्री। जब हम इसको हीट करते हैं तो हमारे पास दोस्तों वन मोल ऑफ ओ टू भी निकलता है और साथ में वन मोल ऑफ एक सिंपल ऑक्सीजन भी दिखता है। मैं दोबारा से देख देता हूँ दोस्तों। तो जब हम हीटिंग करते हैं, ओजोन का फॉर्मूला क्या होता है? ओ थ्री। जब हम इसको हीट करते हैं दोस्तों तो क्या निकलता है हमारे पास? वन मोल निकलते किसके? ऑक्सीजन के भी दोस्तों, और साथ में क्या निकलता है? साथ में एक ऑक्सीजन फ्री निकलता है दोस्तों। और इसका वॉल्यूम क्या करता है दोस्तों? इसका वॉल्यूम हमेशा इंक्रीज करता है। और कितने टाइम इंक्रीज करता है, ये वाला क्वेश्चन भी कई बार आ जाता है। तो कितने टाइम इंक्रीज करता है दोस्तों? 1.5 टाइम्स ये इंक्रीज करता है, ठीक है दोस्तों। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the material used in solar cell contains. तो जो मटेरियल यूज करते हैं हम सोलर सेल में, तो वो कौन सा करते हैं दोस्तों? ये भी हमने अपनी वीडियोस में कर रखा है दोस्तों। 25 डेज क्रैश कोर्स वाली वीडियोस आप एक बार ज़रूर देख लेना, और हो सके तो साथ साथ नोट्स बनाया करो, इससे आपके कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होंगे दोस्तों। तो कौन सा इसका आंसर होगा? इसका आंसर होगा option number B, silicon. Silicon silicon ही क्यों हम यूज़ करते हैं सोलर सेल्स में? वो इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि इसकी एफिशिएंसी होती है जो कन्वर्जन की, वो क्या होती है? बहुत ज़्यादा हाई होती है, ठीक है। और ये ईजिली अवेलेबल भी होता है, इसलिए हम इसको सोलर सेल में यूज़ करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होना था। बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, which of the following is not expected to have a zero entropy at zero degree Celsius. तो इसमें दोस्तों नॉट पूछा, यहाँ पे not expected to have a zero entropy at zero degree Celsius. तो इसका आंसर होना था हमारे पास कार्बन मोनोऑक्साइड। अगर दोस्तों ऑप्शन में एन, नाइट्रोजन ऑक्साइड भी हो, एन ओ भी होता, तो ये भी इसका आंसर है दोस्तों। तो इसका, इसमें carbon monoxide option number B इसका राइट आंसर होना था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the white phosphorus is stored in. White phosphorus को कहाँ स्टोर करते हैं दोस्तों? तो मैं बार बार आपको रिपीट करवा चुका हूँ क्वेश्चन, बहुत बार मैं रिपीट करवा चुका हूँ इस क्वेश्चन को।
तो कहाँ हमारा वाइट फास्फोरस फास्फोरस को हम यूज़ करते हैं? इसको करते हैं हम अंडर वाटर में। वाटर में स्टोर करते हैं हम किसको? वाइट फास्फोरस को, क्योंकि ये दोस्तों एयर के साथ बहुत जल्दी रिएक्ट करवा जाता है और इसकी रिएक्शन बहुत ज़्यादा एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जो हमारी लेड पेंसिल होती है, लेड पेंसिल कंटेन्स, पेंसिल में क्या होता है दोस्तों, ये ध्यान रखना, इस क्वेश्चन को मैं बहुत बार करवा चुका हूँ। पेंसिल में हमेशा कभी भी लेड नहीं होती, लेड की पेंसिल में कभी भी लेड नहीं होती। उसमें क्या होता है दोस्तों, क्या होता है उसमें? ग्रेफाइट होता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट राइट आंसर होना था। ठीक है, बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा हीजनबर्ग रिएजेंट। तो ये भी हमने अपनी ऑर्गेनिक chemistry वाली जो मैंने वीडियोस बना रखी है उसमें कर रखा है क्वेश्चन। हीजनबर्ग रिएजेंट किसको बोलते हैं? जिसमें बेंजीन हो, साथ में क्या हो दोस्तों, S double bond O double bond O, और इसके ऊपर क्या लगा होता है, सी एल लगा होता है। ठीक है, मैं दोबारा से यहाँ पे एक और स्ट्रक्चर बना देता हूँ। ये हमारे पास बेंजीन है, इसके ऊपर क्या लगा होता है, S double bond O double bond O, और साथ में क्या लगा होगा, सी एल। इसको क्या बोलते हैं हम दोस्तों, हीजनबर्ग रिएजेंट बोलते हैं। इसका फार्मूला क्या बनता है, बेंजीन क्या होता है, C six H five, C six H six होता है बेंजीन, तो इसका एक एच हट जाता है तो क्या बनता है, C six H five S O two, क्या बनता है, एस ओ टू, साथ में क्या लगा, सी एल लगा तो सी एल। तो इसका आंसर होना था C six H five S O two C L, मतलब ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होना था। बढ़ते हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the chemical name of vitamin B one. Vitamin B one का केमिकल नेम क्या है? तो विटामिन बी वन का केमिकल नेम है हमारे पास थाइमिन। क्या है केमिकल नेम है हमारे पास विटामिन बी वन का? थाइमिन। ये सारे मैंने जितने भी केमिकल नेम्स है विटामिन के वो हमने अपनी वीडियोस में कर रखे, तो आप एक बार वहाँ पे चेक कर ले लिए, चेक कर लेना सारे केमिकल नेम्स ऑफ विटामिन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा the formula of Marshall acid. Marshall acid का फार्मूला क्या होता है? तो मार्शल एसिड का फार्मूला होता है हमारे पास, मार्शल एसिड को हम पेरोक्सी डाइसल्फ्यूरिक भी बोलते हैं। तो क्या फार्मूला होता है इसका, H two S two O eight. ठीक है, क्या फार्मूला होता है इसका, H two S two O eight. Right answer क्या होना था दोस्तों, इसका राइट आंसर होना था H two S two O eight, option number C इसका राइट आंसर होना था। बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा the phenomena of radioactivity was discovered by. Radioactivity का फिनोमिना किसने डिस्कवर किया था? वो किया था दोस्तों हमारे पास हेनरी बेकरेल में। ये क्वेश्चन मैं बहुत बार करवा चुका हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार रिपीट भी हो चुका है। The phenomena of radioactivity, radioactivity किसने डिस्कवर की हमारे पास? हेनरी बेकरेल ने। नेक्स्ट हमारे पास चाइल्ड सल्टपीटर जो है ये, ये किसके लिए हम, इसका फार्मूला क्या होता है दोस्तों? तो इसका कॉमन नेम है हमारे पास सोडियम नाइट्रेट होता है। इसका कॉमन नेम क्या होता है हमारे पास? सोडियम नाइट्रेट होता है, जिसका फार्मूला क्या होता है? सोडियम नाइट्रेट का formula N A N O three. तो इसका आंसर क्या होना था दोस्तों? N A N O three, option number B इसका राइट आंसर होना था।
तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Dative bond is present in a molecule. तो ये डेटिव बॉन्ड मैंने अपनी वीडियोस में बहुत अच्छे से आपको करवा रखे हैं, किसको हम डेटिव बॉन्ड बोलते हैं, कैसे हम डेटिव बॉन्ड फाइंड आउट करते हैं। तो ये क्वेश्चन हमने अपने प्रैक्टिस सेट में भी कर रखा था, यही मैंने चार ऑप्शन दे रखे थे आपको। तो इसका राइट आंसर क्या होना था दोस्तों, जिन्होंने वीडियो देख रखी है वो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होना था। इसका राइट आंसर होना था option number A, S O three इसका क्या होना था, राइट आंसर होना था। बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, up to which element the law of octave was found to be applicable. इनमें से law of octave, law of octave किसने दे रखा दोस्तों, ये आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना। मैंने आपको अपनी वीडियोस में बता रखा है ये लॉ ऑफ ऑक्टेव कैसे फाउंड हम करते हैं और कहाँ तक ये दिया था और किसने दे रखा था। तो दोस्तों इसका आंसर हमारे को कमेंट बॉक्स में बताना, लॉ ऑफ ऑक्टेव किसने दे रखा है। तो लॉ ऑफ ऑक्टेव दे रखा हमारे पास, कहाँ तक फाउंड किया था लॉ ऑफ ऑक्टेव हमारे पास, कहाँ तक फाउंड किया था, कैल्शियम तक फाउंड किया था। आप लोगों ने बताना कि ये दिया किसने था, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर ज़रूर दे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, Nelson cell is use for the manufacture of. Nelson cell किसकी मैन्युफैक्चरेशन के लिए यूज़ होता है, वो होता है दोस्तों हमारे पास एन ए ओ एच की मैन्युफैक्चरिंग के लिए। और दोस्तों ये जल्दी से हम, ये क्या करता है हमारे पास इलेक्ट्रिकल एनर्जी को, ये क्या करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है किसमें, केमिकल एनर्जी में। ठीक है दोस्तों, आप मेरे को ये बताना जो सेल इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में चेंज करते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोलिटिक सेल बोलते हैं या इलेक्ट्रोकेमिकल सेल बोलते हैं। इसका आंसर भी आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताएंगे, मैंने करवा रखा है क्वेश्चन भी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, what is the boiling point of methane. Methane का बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है दोस्तों, तो ये मैंने फिर से अपने प्रैक्टिस सेट में भी ये क्वेश्चन दे रखा था, क्योंकि ये दोस्तों किससे आया क्वेश्चन, ये आया था हमारे पास फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से। कहाँ से क्वेश्चन आया, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से क्वेश्चन आया था। ठीक है, और ये एग्जाम्पल जब हमने डिस्टिलेशन वाला चैप्टर किया था उसमें मैंने आपको स्टीम डिस्टिलेशन, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, ये सारे डिस्टिलेशन आपको अच्छे से करवाए थे इसके पार्ट्स। तो वहीं से इन्होंने क्वेश्चन बनाया था। वैसे तो बॉइलिंग पॉइंट याद करने बहुत ज़्यादा क्या होते हैं, मुश्किल होते हैं, सबके बॉइलिंग पॉइंट तो हम याद कर नहीं सकते, पर ये क्वेश्चन हमारे पास रिलेट करता है किससे, डिस्टिलेशन से, तो इसलिए इन्होंने यहाँ पे ये क्वेश्चन डाल दिया था। तो इसका आंसर क्या होना था दोस्तों, इसका आंसर होना था 111 केल्विन। ठीक है दोस्तों, तो आज की वीडियो हम यहीं ख़त्म करते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें। और दोस्तों अगर हमारे 1000 सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो हम आपके लिए अपने सारे पेपर जितने भी हैं non-medical और मेडिकल के पेपर है वो आपको हमारे टेलीग्राम पे बिल्कुल फ्री मिल जाएंगे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों जल्दी से हमारे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching this video.